देखिए, अगर आप Bihar के रहने वाले हैं तो ये खबर आपके लिए हो सकती है बेहद खास। खास इसलिए भी क्योंकि Bihar में पांच जगहों पर नए पीपा पुल का निर्माण होना है। आपको बताते चले कि Bihar के पांच जगहों पर नए पीपा पुल के निर्माण की कार्य योजना तैयार हो गई है। शीघ्र ही इनका निर्माण कार्य आरंभ होगा। चार नए पीपा पुल गंगा नदी पर बनेंगे, एक का निर्माण जो है वो कोसी पर होगा। इस निर्माण से लोगों को सुविधा मिलेगी। पथ निर्माण विभाग से मिली आधिकारिक जानकारी के अनुसार समस्तीपुर जिले के मोहनपुर प्रखंड के हरदासपुर और धरनी पट्टी के बीच गंगा नदी पर पीपा पुल का निर्माण कार्य शीघ्र आरंभ होगा। प्रस्तावित परियोजना की अनुमानित लागत जो है वो पैंतीस दशमलव सात दो सात सात करोड़ रुपए हैं। इस पुल की कुल लंबाई जो है वो सात सौ तिरानवे मीटर होगी एवं चौड़ाई आठ दशमलव दो मीटर होगी। पुल में पैंसठ पीपा सेट्स का उपयोग किया जाएगा। उप मुख्यमंत्री सह पथ निर्माण मंत्री ने बताया कि इस पीपा पुल के निर्माण से बख्तियारपुर से मोहनपुर प्रखंड की दूरी 90 किलोमीटर से घटकर 15 किलोमीटर मात्र रह जाएगी। इससे लोगों को काफी फायदा होगा। इससे वैशाली के महनार व पटना जिले के 10 प्रखंड के लोगों को फायदा होगा। दूसरे पीपा पुल का निर्माण गंगा नदी पर पटना के ग्यासपुर बख्तियारपुर से काला दियारा के बीच होगा। यह पुल छह सौ अंठावन पॉइंट आठ जीरो मीटर लंबा होगा। इसमें चौवन पीपा सेट का इस्तेमाल होगा। इसकी लागत जो है वो ग्यारह दशमलव आठ दो एक चार करोड़ रुपए होगा। अब हम बात करें तीसरे पीपा पुल की, तो आपको बता दें कि तीसरे पीपा पुल का निर्माण भोजपुर के महुली घाट से यूपी के बलिया जिला स्थित सिताब दियारा के बीच होगा। इस पीपा पुल की लंबाई 732 मीटर है। इसमें 60 पीपा सेट का इस्तेमाल किया जाएगा। आपको बता दें चले कि इस परियोजना की कुल लागत जो है वो पंद्रह दशमलव दो जीरो छह करोड़ है। इस पीपा पुल के निर्माण में भोजपुर जिले व सिताब दियारा के दर्जन गांवों को संपर्कता मिलेगी। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि क्षेत्र के लोगों के लिए यह आवागमन का एकमात्र माध्यम होगा। एक सप्ताह के भीतर इस पीपा पुल का निर्माण कार्य आरंभ हो जाएगा। आपको बता दें कि इस तरीके से Bihar में चार पीपा पुल का निर्माण होने वाला है। चौथे पीपा पुल का निर्माण बक्सर और बलिया के बीच गंगा नदी पर होगा। यह बक्सर के नैनीजोर से उत्तर प्रदेश के हल्दी गांव के बीच बनेगा। एक हफ्ते के भीतर इस पीपा पुल का निर्माण कार्य भी आरंभ हो जाएगा। इस पुल की लंबाई 732 मीटर होगी, जिसमें 60 पीपा सेट शामिल हैं। इस परियोजना की कुल लागत हमने आपको बताया कि सोलह दशमलव चार सात छह तीन करोड़ रुपए हैं। पांचवें पीपा पुल का निर्माण मधेपुरा से खगड़िया के बीच कोसी नदी पर होगा। इसके तहत मधेपुरा के जीरो माइल से कपसिया के बीच बयालीस सेटों का पीपा पुल बनेगा। इसकी लंबाई 500 मीटर है। इसके निर्माण पर पच्चीस दशमलव एक तीन नौ नौ करोड़ रुपए खर्च होंगे। और ये जो खबर है ये Bihar वासियों के लिए बेहद खास है, क्योंकि Bihar वासियों के लिए बहुत राहत मिलेगी, उनको आने जाने में कई तरह की सुविधाएं होंगी। जो पहले परेशानी होती थी ये सारी परेशानियां अब खत्म हो जाएंगी। और इस तरीके से Bihar में पांच नए जगहों पर पीपा पुल का निर्माण हो रहा है। बाकी ये खबर आपके लिए कितनी खास है अपनी राय जरूर बताइएगा। फिलहाल वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। आप देख रहे थे Sach Talks, मैं थी आपके साथ डॉली पांडे। धन्यवाद।